गुड मॉर्निंग भज्चों, आज हम आपको food habits of animals के बारे में बताएंगे कि मतलब जो animals होते हैं उनमें क्या-क्या food की habits होती है तो animals get their energy from plants and other animals as human beings जो animals होते हैं वो हमारी तरह उजा लेने के लिए, मतलब energy लेने के लिए और plants को खाते हैं, other animals को खाते हैं ठीक है, different speeches in the animals kingdoms have different food habits और इस तरकार जो अलग-अलग animals की speeches होती है, मतलब जाती होती है उनमें अलग-अलग food की habits होती है according to their food habits animals are classified in their categories और उनकी इस habits के कारण हम उनको अलग-अलग categories में classify करते हैं first है herbivores, बतलब शाखाहारी eating only plants on their path जो herbivores होते हैं वो केवल plants को खाते हैं और plants और उनके path को खाते हैं इसके एक्जामपल है गौट, शिप, काव, बफेलो, और एक्सेक्टर जो यह animals होते ही only क्या खाते हैं plants खाते हैं और उसके path खाते हैं corny wolf मतलब मासाहारी जीव eating only insects, fish, other animals and their eggs जो मासाहारी की होते हैं वो others insects मतलब अजर जीव को खाते हैं mushrooms खाते हैं और अन्य animals को खाते हैं और उनके एक्ट को खाते हैं इस प्रकार के जीव क्या होते हैं मासाहारी होते हैं ठीक है? यह ओनली क्या खते हैं? माँ खते हैं, example lion, wolf, leopard, hyena, cheetah, etc. आपको पचा है यह सारे जगली जीव है, मतलब यह सारे अनिमल क्या खते हैं? अनली मीश खते हैं, ठल है only was, मतलब शर्वहारी, शर्वहारी जीव वह होते हैं, मतलब जो सब कुछ खते हैं, eating both plants and animals, ठीक हैं? वह एनि खते हैं, इन्हें हम क्या कहते हैं? शर्वहारी जीव या only was, ठीक हैं? एक्जामपल जैसे pig, bear, squirrel, dog and chimkanji जो यह होते हैं, यह animals क्या खते हैं? प्लांट भी खते हैं और animals को भी खते हैं. I hope आप सबके समझ में आ गया होगा. Okay, thank you.